पत्तियाँ खाती हैं किरणें, पत्तियों को खाता है बकरा, बकरे को शेर दबोचे, भूख से कोई ना बचे।
Hello BSc third year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 3rd year Zoology में आपका थर्ड पेपर आता है ecology, microbiology, animal behaviour, pollution and toxicology. दोस्तों इस semester के अंदर हमने फर्स्ट यूनिट स्टार्ट किया था Ecology, जिसके सेवन पार्ट्स में ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Ecology का पार्ट एट, जिसमें हम कवर करेंगे एक most important topic the ten percent law. Exam paper में आपसे दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है what is ten percent law, या फिर आपसे पाँच नंबर में भी पूछा जा सकता है। अगर एग्जाम पेपर में ten percent law आपसे पाँच नंबर में पूछा जाए तो अब आप लोग ये डायग्राम ड्रॉ करके एग्जाम पेपर में अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। इस डायग्राम की मदद से आप लोग अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं ten percent law के बारे में। सो स्टूडेंट, ten percent law को खत्म करने के बाद हमारा जो सेकंड चैप्टर है Ecology का वो फिनिश हो जाएगा। इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे third chapter habit and ecological niche. तो सबसे पहले अगर हम सिंपलेस्ट वे में समझे कि ten percent law क्या है, तो मैं इसको अगर सिंपलेस्ट वे में डिफाइन करने की कोशिश करूँ तो मैं कहूँगा ten percent law के अंदर बेसिकली जब एक tropic level का ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे tropic level के ऑर्गेनिज्म को कंज्यूम करता है, यानी उसको खाता है, तो उनके बीच जो एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है वो सिर्फ ten percent ही होता है। बाकी नाइन्टी परसेंट जो एनर्जी है वो इन्वायरमेंट के अंदर हीट के फॉर्म में लॉस हो जाती है, या फिर जिस ऑर्गेनिज्म ने उसे कंज्यूम किया उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी के अंदर वो एनर्जी लॉस हो जाती है। सिर्फ ten percent ही Energy transfer होती है। अगर मैं इसको एग्जाम्पल के साथ आपको समझाऊं तो हम लोग एक सिंपल Food chain का एग्जाम्पल लेते हैं। Food chain का टॉपिक आई होप आपने क्लियर किया होगा, tropic level आपका क्लियर हुआ होगा जो कि मैं कवर कर चुका हूं। इसके बाद food web, energy transfer in food chain, ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि ten percent law को समझने से पहले आपको देखना चाहिए ताकि आप लोग इसको और भी अच्छे से समझ पाएँ। Ten percent law को एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। हमारे पास यहाँ पर एक सिंपल Food chain दिखाई दे रहा है। हमें पता है कि प्लांट जो होते हैं वो सनलाइट को कैप्चर करते हैं और फोटोसिंथेसिस रिएक्शन के द्वारा खुद के लिए फूड बनाते हैं। अब इनके अंदर जो फूड है वो ग्लूकोज के रूप में रिजर्व हो जाता है, स्टोर हो जाता है। अब इसको कोई हर्बीवोर एनिमल जैसे फॉर एग्जांपल हिरन आ सकता है, बकरा आ सकता है या कोई रैबिट आ सकता है, वो आकर के जैसे ही इन प्लांट को कंज्यूम करेगा उसके अंदर Energy transfer हो जाएगी। ठीक इसी प्रकार से जब आप थर्ड ट्रॉफिक का कोई एनिमल, कोई कार्निवोर्स एनिमल आएगा, वो हर्बीवोर को मारकर खा जाएगा तो उसके अंदर Energy transfer हो जाएगी। तो ये जो Energy transfer हो रही है ये कितनी हो रही है, इसी चीज़ को हम पता लगाते हैं ten percent law के अकॉर्डिंग, राइट। अब देखिए ये है सनलाइट, सनलाइट से मान लीजिए टोटल एक हज़ार जूल की लाइट एनर्जी आ रही है। प्लांट जो होते हैं वो सनलाइट का सिर्फ एक परसेंट भाग ही कैप्चर कर पाते हैं, राइट। फोटोसिंथेसिस के लिए सिर्फ एक परसेंट ही वो कैप्चर करते हैं। तो एक हज़ार जूल एनर्जी का एक परसेंट कितना हुआ, दस जूल। यानी हम कह सकते हैं कि अब यहाँ पर दस जूल जो एनर्जी है वो इस प्लांट के अंदर स्टोर है। यहाँ से स्टार्ट होता है ten percent law. देखिए सिंपली अब जैसे ही कोई हर्बीवोर एनिमल, जैसे हमने यहाँ पर एग्जांपल के फॉर्म में हिरन लिया हुआ है, अब ये हिरन आकर के जब इस प्लांट को कंप्लीटली कंज्यूम करेगा तो उसके अंदर कितनी Energy transfer हो जाएगी? टोटल 10 जूल उसके अंदर एनर्जी आकर के ट्रांसफर हो गई। अब इस 10 जूल में से 9 जूल जो एनर्जी है वो एनवायरनमेंट के अंदर हीट के फॉर्म में लॉस हो जाता है जब ये कोई मेटाबॉलिक एक्टिविटी करेगा। एक जूल जो एनर्जी है वो इसके फ्लैश यानी इसके मांस के अंदर स्टोर हो जाता है। तो इससे हमें क्या पता चला, फर्स्ट tropic level जिसमें टोटल 10 जूल एनर्जी थी उसका सिर्फ 10% ही ट्रांसफर हुआ, बाकी सारा एनवायरनमेंट के अंदर लॉस हो गया। फिर उसके बाद अगर हम चलते हैं सेकंड tropic level में, तो अभी इसके अंदर कितना एनर्जी स्टोर पड़ा हुआ है, एक जूल एनर्जी जो है अवेलेबल है इसके फ्लैश फूड में यानी इसके मांस के अंदर। इसके बाद स्टूडेंट यदि कोई थर्ड tropic level का जो एनिमल, कोई कार्निवोर्स एनिमल जैसे लॉयन है, वो आकर के मार के इस हिरन को खाएगा तो उसके अंदर एक जूल Energy transfer हो जाएगा। अब उस एक जूल एनर्जी का 10% ही इस लॉयन के अंदर स्टोर होगा, बाकी 0.9 जूल एनर्जी जो है वो एनवायरनमेंट के अंदर लॉस हो जाएगी हीट के फॉर्म में। कैसे हीट के फॉर्म में लॉस हो जाती है? जैसे उस मांस को पचाने के लिए जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है या शेर के अंदर जो भी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी है उसको होने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, वो सारी एनर्जी जो है वो एनवायरनमेंट में लॉस हो जाती है। सिर्फ 0.1 जूल एनर्जी ही उसके मांस के अंदर स्टोर रहती है। तो इस प्रकार से हमने एक सिंपल से एग्जाम्पल से समझा कि किस प्रकार से एनर्जी का जो ट्रांसफर होता है वो सिर्फ 10% ही होता है। आइए आप लोग नोट डाउन कीजिए, यहाँ पर डेफिनेशन भी आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं ताकि आप लोग एग्जाम पेपर में इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकें। After studying energy transfer in different food chain in a large number of ecosystem, बहुत सारे इकोसिस्टम के अंदर जो Food chain, जो डिफरेंट Food chain है उसके अंदर Energy transfer को स्टडी करने के बाद रेमंड लिंडमैन ने 1942 में एक लॉ दिया, एक जनरलाइज लॉ दिया जिसे कहा जाता है the 10% law. It is also called Lindemann trophic efficiency rule, right? According to 10% law, only 10% of energy entering in the particular trophic level is available for transfer to the next higher trophic level. It means that the energy available at each successive trophic level is 10% of the previous level. यानी कि सिर्फ 10% ही एनर्जी जो है नेक्स्ट tropic level के अंदर ट्रांसफर होता है। Thus there is a gradual decline in the amount of energy available from the producer level to the higher trophic level. Producer से अगर आप हायर लेवल की तरफ जाएँगे तो आप लोग देखते हैं ग्रेजुअली जो एनर्जी है वो हर tropic level में डिक्रीज करती है, क्योंकि सिर्फ आप, आप खुद सोचकर इमेजिन करके देखिए टोटल 90% जो एनर्जी है वो एनवायरनमेंट में लॉस हो रही है, राइट। सिर्फ 10% ही ट्रांसफर हो रही है। तो जैसे जैसे आप लोग tropic level में आगे बढ़ते रहेंगे, 10% 10% होते होते आप लोगों ने क्या देखा, सिर्फ 0.1 जूल एनर्जी ही शेर के मांस के अंदर, जो उसके फ्लैश के अंदर अवेलेबल है, right. So the 10% law can be made to understand clearly by the following example. हम लोग इसको एग्जांपल के साथ समझ सकते हैं। डायग्राम मैंने रिप्रेजेंट किया हुआ है और उसको अच्छे से मैंने आपको समझा भी दिया है। अब आपको सिर्फ नोट डाउन करना है।
Let us consider a food chain consisting of three trophic level. हम एक ऐसा Food chain कंसीडर करते हैं जिसमें तीन tropic level अवेलेबल हैं, जैसे कि प्लांट जो कि प्रोड्यूसर्स का काम कर रहे हैं, हर्बीवोर के अंदर हमने यहाँ पर डियर यानी हिरन को लिया है और कार्निवोर के अंदर हमने लॉयन को लिया है। The first trophic level plant has ten joule of energy. अब जैसा कि मैंने आपको कहा, इस सनलाइट से टोटल 1000 जूल जो एनर्जी आ रही है सिर्फ उसका एक परसेंट ही प्लांट कैप्चर कर रहा है, यानी सिर्फ 10 जूल एनर्जी ही उसके पास अवेलेबल है। तो यहाँ पर फर्स्ट tropic level में टोटल कितनी एनर्जी है? 10 जूल है, right. The first trophic level plant has 10 joule of energy. According to 10% law, only 10% of 10 joule of energy will be available at the next trophic level. यानी कि सिर्फ एक जूल ही एनर्जी जाकर के आगे ट्रांसफर होगी। 10 जूल का 10% कितना होगा? एक जूल एनर्जी, यानी एक जूल एनर्जी ही हर्बीवोर के अंदर ट्रांसफर होगी नेक्स्ट tropic level में, right. Thus the herbivore which is at the second trophic level, जो हर्बीवोर जैसे कि हिरन है जो कि सेकंड tropic level में है, get 1 joule of energy, वो सिर्फ एक जूल एनर्जी ही गेट करता है, प्राप्त करता है। The rest of the energy, जो बाकी जो बची हुई 9 जूल एनर्जी है, lost as a heat in the metabolic activity, वो उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी में लॉस हो जाती है एनवायरनमेंट में, right. Again applying the 10% law, उसके बाद फिर नेक्स्ट ट्रॉफिक में जब वो लेवल में जब हम 10% लॉ को अप्लाई करेंगे, 10% ऑफ द रिमेनिंग 1 जूल यानी कि 0.1 joule is available to the third trophic level, जो कि एग्जांपल के रूप में हमने लॉयन को देखा, right. The rest of the energy, बाकी जो बची हुई एनर्जी है 0.9 joule energy is lost to the environment and the metabolic activity, वो जो है मेटाबॉलिक एक्टिविटी और एनवायरनमेंट में लॉस हो जाती है। सो, यहाँ पर क्वेश्चन आता है what happen to the other 90% in the 10% rule. दोस्तों 10% रूल के अंदर हम लोगों को पता है कि एनर्जी जो है वो 10% ही ट्रांसफर होती है एक tropic level से दूसरे tropic level में, तो बाकी 90% एनर्जी कहाँ जाती है? Most of the energy that isn't stored in lost as a heat. Mostly जो एनर्जी का हिस्सा है जो कि स्टोर नहीं हो पाया नेक्स्ट tropic level में, वो हीट के फॉर्म में लॉस हो जाता है और is used up by the body as it process of the organism that was eaten. बाकी उसकी बॉडी के अंदर जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है उसके द्वारा यूज कर लिया जाता है। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया 10% लॉ के बारे में, जिसमें बहुत ही सिंपल सिंपल मेथड मैंने आपको समझाया। जब एक tropic level का ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे tropic level के ऑर्गेनिज्म को कंज्यूम करता है तो उनके बीच जो एनर्जी का ट्रांसफर है वो सिर्फ 10% ही होता है। सो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया हो। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।